मैट्रिक रिजल्ट को लेकर के इंतजार करने वाले सभी छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी खबर। अभी मैट्रिक परीक्षा के रिजल्ट को लेकर के फाइनल तिथि जारी कर दिया गया है। यहाँ पर आपको प्रभात खबर न्यूज़ के अनुसार हम दिखाएंगे कि मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट कब आ रहा है और यहाँ पर जो है कि फाइनल तिथि दिया गया है। तो चलिए उस न्यूज़ को विस्तार पूर्वक जानते हैं कि मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट कब आ रहा है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, Whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि Bihar board से संबंधित सभी न्यूज़ आपको मिलता रहे, पेपर का कटिंग मिलता रहे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रभात खबर न्यूज़ के अनुसार Bihar board मैट्रिक रिजल्ट 2020 मई के दूसरे सप्ताह में इस शर्त पर की जा सकती है घोषित। तो चलिए न्यूज़ को विस्तार पूर्वक जानते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लॉकडाउन के कारण देश भर की शिक्षा व्यवस्था पर काफ़ी असर पड़ रहा है, खासकर दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा, इंजीनियरिंग मेडिकल की एंट्रेंस परीक्षा की तिथि आगे बढ़ा दी गई है। सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा एवं स्टेट बोर्ड की परीक्षा की तिथि आगे बढ़ाने से कॉलेजों का सेशन आने वाले साल के लिए देर से शुरू होने की उम्मीद बताई जा रही है। खबर है कि अगर तीन मई के बाद लॉकडाउन नहीं बढ़ाया गया तो Bihar board दसवीं रिजल्ट मई के दूसरे सप्ताह में घोषित किया जा सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मई के दूसरे सप्ताह में घोषित किया जा सकता है। बताया जा रहा है कि Bihar board दसवीं का जो है कि पचहत्तर प्रतिशत कॉपी का जो है मूल्यांकन कार्य हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आगे की प्रक्रिया पूरी करने में बोर्ड को सिर्फ तीन से चार दिन लगेंगे। अगर लॉकडाउन आगे नहीं बढ़ाया गया तो Bihar board दसवीं का रिजल्ट दस मई या इसके आसपास जारी कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि दस मई के आसपास जो है कि मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। हालांकि अभी BSEB अध्यक्ष ने मैट्रिक रिजल्ट का कोई डेट नहीं बताई है। उनका कहना है कि जब उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य, टॉपर्स की कॉपियों एवं यहाँ पर देख सकते हैं उनका वीडियो कॉल से फिजिकल वेरिफिकेशन का काम पूरा हो जाएगा तभी इसके बारे में बताया जाएगा। तो पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि कॉपी का जांच जो है अभी तक पूरा नहीं हुआ है, न ही कॉपी की जांच अभी शुरू है। टॉपर्स का फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही रिजल्ट जारी किया जाएगा।